प्रदेश में हुए 2000 करोड के शराब घोटाले के खिलाब गुरुवार को भाजपा ने महाधरना दिया महाधरना सभा में शामिल पूर वो सीम डॉक्टर रमन सिंग ने कहा कि भुपे सरकार पर हमला बोलते हुए कहा कि मुखी मत्री हुपेश बगेल के ब्रस्टाचार का एडी ने जो प्रमान सहित नियाले में दस्ताविच प्रस्तुत किया है उसके आधार पर 2021 से 2021 बाइस तक 2000 करोड से जादा के घुटाले का साक्ष प्रमान सहित इडी ने जब किया है घुटालों में लिप्त भुपे सरकार को अब पद में रहने का नैतिक अधिकार नहीं है उन्होंने कहा कि कॉंग्रेस विधायक खुद अपने नैतित वाली सरकार के भरष्टाचार से तरस्त हो गए है महिला विधायक को मंगल सुत्र आर्टियो दफ्तर में रखना पड़ रहा है इससे अधिक शर्म की बात इस सरकार में और कुछ नहीं हो सकती बुपेज वगेल की भरष्टाचार जो इन्फोर्समेंट डिरेक्टेट इडी ने जो प्रमाण सहित नियाला में दस्तावेच पस्तुत किया है उसके आधार पर दो हजार बीस इकिस में इकिस बाइस तक दो हजार करोड से जादा का गोटाला के साक्ष प्रमाण सहित इडी ने जब प्या है और टोटल शराब विक्री का 30 से 40 प्रतिशत अवैद रुप से सरकार के दुकानों में अभी तक तो शराब शराब के ठेकेदार अवैद शराब बेचते थे हिंदुस्तान में छत्तिगड़ा केला राज होगा जहां सरकार अवैद शराब बेच रही है बीना होलोक के बीना वेट पटा है बीना एक साहिस द्यूटी पटा है यह सरकारी दुकान पे पीसीयम के नाम से 2000 करोण रूपया कलेट किया इससे बड़ा प्रस्ताचार और इससे बड़ा प्रमान और कहीं आपको दुनिया में नहीं मिलेगा कि सरकार खुद ब्रस्ताचार में लिप्त है और यह पूरे पूरे डिश्टरली के साथ जब शराब निकलता है उस समय वीडियोग्राफी होती है दुकान में आता है तो सीची टीवी में निगराणी में रहता है 17 में हमने पॉल स्री बनाई तो इसम्में अवैज शराब के काम बंद हो गया था कि 2019 में नहीं पॉल स्री बनाई जिसमें अवैज शराब के धन्दे के राश्ते खुल गया है उसलिए आज हम यह घोटाले की स्रिंक़ला है पहले कोईले में 55 रुपिया की अवैद वसुली फिर 5000 करोड का चावल का घोटाला अब ये 2000 करोड रुपिया का जो शराब घोटाला हुआ है उसको ये तुल्ला किया जा हिंदुस्तान के भरस्ताचार में दिल्ली में शराब बोटाला से दस्गुना बड़ा है अब भुबेज बगेल को एक दिन के लिए भी मुख्यमंत्री पद में बने रहने का नैती का धिकार नहीं है अब आर्टियो में महिला विधाय खुद जाके अपने मंगल सुथ रखती है इससे शरम की बाद इस सरकार के लिए कुछ नहीं